Hello students, welcome back to my channel. तो जैसे कि आपको पता है यूपी टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन आ चुका है। तो टीजीटी का वीडियो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। अब हम देखेंगे कि पीजीटी की जो वैकेंसी हमारी प्रवक्ता की है उसके बारे में देख लेते हैं। तो इसका ऑनलाइन आवेदन जो पंजीकरण प्रारंभ होने की तिथि है वो है सोलह तीन दो हज़ार इक्कीस। ऑनलाइन शुल्क जमा करने की प्रारंभिक तिथि है सोलह तीन दो हज़ार इक्कीस और आवेदन भाग एक पंजीकरण की अंतिम तिथि है ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस और ऑनलाइन शुल्क जमा करने हेतु अंतिम तिथि है तेरह चार दो हज़ार इक्कीस और ऑनलाइन आवेदन भाग दो सबमिट करने की अंतिम तिथि है पंद्रह चार दो हज़ार इक्कीस। तो ये हैं इम्पोर्टेंट डेट्स हैं। इसके बाद देख लेते हैं जो संख्या है विज्ञापन की, जो पद हैं वो कितने हैं। तो प्रवक्ता में आपके दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे पद हैं टोटल। बालक और बालिका वर्ग दोनों को मिलाकर कुल पद जो हैं वो हैं आपके दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे पद हैं। विषयवार पदों का विवरण देख लेते हैं क्या है। तो आइए अब देख लेते हैं विषयवार जो <clears throat> पद हैं वो कितने पद हैं। सबसे पहले देख लेते हैं प्रवक्ता बालक वर्ग में। तो बालक वर्ग में हिंदी के हैं तीन सौ तिरसठ पद, गणित के हैं अंठानवे, गृह विज्ञान के हैं दो, अर्थशास्त्र के हैं एक सौ तैंतालीस, इतिहास के हैं सिक्सटी एट, इंग्लिश के हैं दो सौ उनहत्तर, कला में है उनचास, नागरिक शास्त्र में एक सौ तिरपन, भूगोल में है दो सौ पचास, मनोविज्ञान में है पैंतीस। इसके बाद देख लेते हैं शिक्षा शास्त्र में है पच्चीस, समाजशास्त्र में है सिक्सटी सेवन, संस्कृत में है दो सौ बत्तीस, जीव विज्ञान में एक सौ आठ, भौतिक विज्ञान में है एक सौ आठ, रसायन विज्ञान में है एक सौ साठ, शारीरिक शिक्षा में है ग्यारह, वाणिज्य में है पैंतालीस पद हैं, कृषि में अड़तीस पद हैं, सैन्य विज्ञान में दस पद हैं और तर्कशास्त्र में सात पद हैं। तो टोटल जो यहाँ पर वैकेंसी है वो है आपकी दो हज़ार दो सौ इक्यासी टोटल वैकेंसी है ये बालक वर्ग की, जिसमें जनरल के आपके एक हज़ार तीन सौ पंद्रह पद हैं, ओबीसी के छः सौ तैंतीस, एससी के तीन सौ छब्बीस और एसटी के सेवन पद हैं यहाँ पे सात। अब बात कर लेते हैं बालिका वर्ग में। बालिका वर्ग में कितने आपके जो विषयवार है पद कितने हैं। तो हिंदी में सबसे पहले है सैंतालीस हैं टोटल, जनरल के चौबीस, ओबीसी के बारह, एससी के ग्यारह और एसटी के जीरो। ठीक है, गणित में है एक पद बालिका वर्ग में, गृह विज्ञान के हैं ग्यारह, अर्थशास्त्र के अट्ठाईस, इतिहास के बाईस, इंग्लिश के अट्ठाईस, कला के सत्ताईस, नागरिक शास्त्र के तीस, फिर है आपका भूगोल के आठ पद हैं, मनोविज्ञान के बारह, शिक्षा शास्त्र के पाँच, समाजशास्त्र के ग्यारह, संस्कृत के चौंतीस। ठीक है, आगे देख लेते हैं। संस्कृत के चौंतीस, जीव विज्ञान के छः, भौतिक विज्ञान के दस, रसायन विज्ञान के ग्यारह, शारीरिक शिक्षा के दो, संगीत गायन के नौ और वादन के बारह। तो ये हो गई बात विषयवार विज्ञप्ति की। आइए अब देख लेते हैं जो शैक्षिक अर्हता जो है विषयवार वो क्या होनी चाहिए हर विषय की, वो देख लेते हैं। आइए अब देख लेते हैं प्रवक्ता पद हेतु शैक्षिक अर्हताएँ। तो यहाँ पर अर्हता दी हुई है विषय से संबंधित, जिस भी विषय विषय से आप प्रवक्ता का फॉर्म भर रहे हैं तो उस हिसाब से आप अपना जो भी योग्यता आपकी इसमें मांगी गई है उस हिसाब से होना चाहिए। तो हिंदी की दी हुई है, सारे विषय की यहाँ पर योग्यताएँ दी हुई हैं, क्या होना चाहिए। गणित में M A, M S C गणित मांगा है। हिंदी में हिंदी में आपका एम ए हिंदी होना चाहिए और संस्कृत के साथ बी ए होना चाहिए। गृह विज्ञान में एम एस सी या एम ए होना चाहिए आपका home science से। अंग्रेजी में स्नातकोत्तर की उपाधि होनी चाहिए अंग्रेजी विषय में। ठीक है, कला की भी शैक्षिक अर्हता यहाँ पर दी हुई है, क्या होना चाहिए। इसके बाद है आपका संस्कृत। संस्कृत में एम ए प्रशिक्षण वरीयमान तथा राजकीय संस्कृत कॉलेज वाराणसी का संपूर्ण आचार प्रशिक्षण योग्यता वरीयमान। वाणिज्य में एम कॉम होना चाहिए। कृषि में कृषि एम एस सी, शारीरिक शिक्षा में स्नातक व्यायाम शिक्षा में डिप्लोमा होना चाहिए। संगीत गायन और वादन की यहाँ पर अर्हता दी हुई है, क्या होना चाहिए आप सभी लोग देख सकते हैं। अर्थशास्त्र में एम ए अर्थशास्त्र होना चाहिए। तर्कशास्त्र में दर्शन शास्त्र में एम ए अथवा बी ए ऑनर्स तृतीय त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम। नागरिक शास्त्र में एम ए, इतिहास में एम ए प्रशिक्षण वरीयमान, भूगोल में एम ए, मनोविज्ञान में एम ए, समाजशास्त्र में एम ए। तो यहाँ पर सारी जो अर्हताएँ यहाँ पर मांगी गई हैं विषय से संबंधित, ये सभी आप यहाँ से अच्छे से देख के पढ़ लीजिए। जो भी विषय से संबंधित आप अर्हता रखते हैं उसी विषय से आप यहाँ पर प्रवक्ता पद हेतु अप्लाई कर सकते हैं। भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, रसायन रसायन विज्ञान में एमएससी और प्रशिक्षण वरीयमान बीएससी ऑनर्स, ये सारी यहाँ पर जो अर्हताएँ हैं यहाँ पर दी हुई हैं। आप सभी लोग यहाँ पर अच्छी प्रकार से पढ़कर समझकर ही फॉर्म भरें। आइए अब देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण निर्देश। तो अभ्यर्थियों द्वारा चयन बोर्ड की website W W dot U P S C S S B dot O R G पर आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ से कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन ही सभी को करना है, ठीक है। तो एक विषय के लिए आपको एक ही आवेदन यहाँ पर करना है। प्रवक्ता संवर्ग के प्रत्येक विषय के सापेक्ष एक ही आवेदन स्वीकार किया जाएगा। यद्यपि एक से अधिक विषय में पृथक पृथक आवेदन कर सकते हैं। विज्ञापित पदों की संख्या घट अथवा बढ़ सकती है। भाषा संबंधी प्रश्न पत्र उसी भाषा में होंगे, यथा hindi का प्रश्न पत्र hindi में, संस्कृत का प्रश्न पत्र संस्कृत में, अंग्रेजी का प्रश्न पत्र अंग्रेजी में तथा उर्दू का प्रश्न पत्र उर्दू में होगा। लिखित परीक्षा में ऋणात्मक अंकन नहीं है, कोई भी माइनस मार्किंग इसमें नहीं होगी, ये अच्छी बात है एक। और आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थियों हेतु तो दस प्रतिशत आरक्षण का इसमें प्रावधान भी किया गया है उत्तर प्रदेश के निवासियों के लिए, ठीक है। तदर्थ शिक्षकों के लिए भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना होगा साइट पे जाकर, फिर आपको फीस का भुगतान करना है, इसके बाद फॉर्म का सबमिशन आपको करना है। तो जो लोग पहले ही अप्लाई कर चुके हैं उनके लिए भी यहाँ पर बताया गया है, जिन्होंने पहले ही फॉर्म भर दिया था, क्योंकि ये संशोधित विज्ञापन है, दोबारा आया है। इसके पहले भी जो विज्ञापन आया था उसमें कुछ लोगों ने फॉर्म फिलअप कर दिया था, तो उनके लिए यहाँ पर दिया हुआ है प्रथम चरण कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में। तो कैसे करना है आपको, आपको फ़ीस में उसमें छूट मिलेगी। आप जो आप लोग पहले ही फ़ीस पेमेंट कर चुके हैं तो दोबारा आपको फ़ीस पे नहीं करना होगी। तो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग सभी लोग देख सकते हैं। ये सारा फॉर्म भरने का प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है, कैसे आपको फॉर्म भरना है। इसके बाद देख लेते हैं फ़ीस की बात कर लेते हैं। तो सामान्य के लिए आपको सात सौ पचास रुपये फ़ीस है, ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ पचास, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सात सौ पचास, अनुसूचित जाति के लिए चार सौ पचास और अनुसूचित जनजाति के लिए है दो सौ पचास रुपये फ़ीस है। ऑनलाइन ही फ़ीस का यहाँ पर आपको पेमेंट करना है। तो कुल पद जो है रिक्त पद है वो आपके दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे पद हैं कुल कुल बालक और बालिका वर्ग दोनों में मिलाकर। आयु सीमा आपकी एक जुलाई 2021 को 21 वर्ष से कम ना हो, ठीक है। शैक्षिक अर्हता की बात हम पहले ही कर चुके हैं। वेतनमान इसमें होगा आपका पे लेवल एट होगा और ग्रेड पे होगा अड़तालीस सौ प्रवक्ता संवर्ग का। आरक्षण के यहाँ पर बिंदु दिए हुए हैं, तो जो जिस भी आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं आप लोग, जिस कैटेगरी में आप आते हैं तो यहाँ से आप आरक्षण का लाभ भी ले सकते हैं। इसमें इनको आप ध्यानपूर्वक सारे पॉइंट्स को एक बार पढ़ लीजिए, इसके बाद ही अप्लाई करिए ऑनलाइन।
भर्ती प्रक्रिया की बात कर लेते हैं। तो अब बात कर लेते हैं भर्ती प्रक्रिया की, कैसे भर्ती प्रक्रिया इसमें होनी है। तो इसमें सबसे पहले आपकी होगी लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा के बाद आपका साक्षात्कार होगा। साक्षात्कार के अंक हो गए आपके, लिखित परीक्षा के अंक हो गए और विशेष योग्यता हेतु जो अंक निर्धारित किए गए हैं उन तीनों को मिलाकर ही यहाँ पर मेरिट तैयार की जाएगी। तो लिखित परीक्षा के आधार पर आपके पचासी प्रतिशत अंक उससे होंगे। साक्षात्कार के आधार पर दस प्रतिशत अंक जो निम्न प्रकार विभाजित होंगे। समान ज्ञान के आधार पर चार प्रतिशत अंक रहेंगे, व्यक्तित्व परीक्षण के आधार पर तीन प्रतिशत अंक, अभिव्यक्ति की योग्यता के आधार पर होंगे तीन प्रतिशत अंक और विशेष योग्यता के आधार पर पाँच प्रतिशत अंक निर्धारित किए गए हैं, जिसमें डॉक्टरेट की अगर आपके पास उपाधि है तो उसके दो प्रतिशत अंक मिलेंगे आपको। शिक्षा पर स्नातक एमएड की उपाधि अगर आपके पास है तो दो प्रतिशत अंक और मिल जाएंगे। बीएड की उपाधि जिनके पास है उनको एक प्रतिशत अंक मिलेगा। अब देख लेते हैं प्रवक्ता संवर्ग पद हेतु चयन की प्रक्रिया जो होगी वो निम्नवत होगी। लिखित परीक्षा आपकी होगी 425 अंक की, 125 प्रश्न आएंगे जिसमें, और 425 अंक की परीक्षा होगी। साक्षात्कार आपका होगा 50 अंक का और विशेष योग्यता के जो आपका अधिभार होगा वो होगा 25 अंक का। तो टोटल 500 अंकों का आपका प्रश्न पत्र होगा। लिखित परीक्षा जो आपकी होगी वो होगी 425 अंकों की एक प्रश्न पत्र होगा, जिसमें कुल प्रश्न आपके 125 होंगे और प्रत्येक प्रश्न जो होगा 3.4 अंक का होगा और सभी प्रश्न जो होंगे अनिवार्य होंगे। समय अवधि होगी आपकी दो घंटे की। दो घंटे में आपको 125 प्रश्न यहाँ पर अटेम्प्ट करने होंगे। सभी प्रश्न जो हैं वह वैकल्पिक प्रकार के होंगे, एमसीक्यूज़। तो यहाँ पे तदर्थ शिक्षकों के लिए भी अधिभार जो दिया जाएगा वो भी यहाँ पर दिया हुआ है। वेटेज जो दिया जाएगा एक वर्ष की सेवा पर एक दशमलव पाँच अंक एवं अधिकतम तीस अंक साक्षात्कार के स्तर पर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर चयन हेतु पैनल की जानकारी भी दी हुई है यहाँ पर। तो ये पूरा नोटिफिकेशन आप अच्छे से पढ़ लीजिए। अभ्यर्थियों हेतु सामान्य अनुदेश भी यहाँ पर दिए हुए हैं, तो ये भी आप देख सकते हैं इनको। परीक्षा की तिथि की सूचना जो है वो यथा समय दी जाएगी। अभी जो एग्ज़ाम की डेट है वो अनाउंस नहीं हुई है, ये बाद में ही आएगी परीक्षा की डेट के कब होगा हमारा ये एग्ज़ाम टीजीटी पीजीटी का। अभ्यर्थियों हेतु महत्वपूर्ण अनुदेश दिए हैं यहाँ पर, इनको भी आप लोग बहुत ध्यान से पढ़ लें, इसके बाद ही फॉर्म अप्लाई करें।
ठीक है, तो ये था हमारा विज्ञापन पीजीटी का। तो अगर आपको कोई भी दिक्कत हो, कोई भी जानकारी अगर आप चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमें वहाँ पर पूछ सकते हैं या हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ पे आप पूछ सकते हैं जो भी आपको जानकारी चाहिए हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।